सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 10 जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है गणित विषय से। और आज हम जिस टॉपिक के बारे में समझेंगे वह है त्रिभुज तथा उसके गुण, जिसमें हम समझेंगे समकोण त्रिभुज और पाइथागोरस गुण के बारे में। तो देखिए, अगर आपको याद हो तो पिछली worksheet में हमने त्रिभुज के बारे में ही जाना था और ये भी जाना था कि भाई त्रिभुज के तीन कोण होते हैं और त्रिभुज में तीन भुजाएँ होती हैं और त्रिभुज में तीन शीर्ष बिंदु होते हैं। किस तरह से हमने लंब के बारे में भी जाना था कि जो कि जो बीच वाली भुजा होती है, जो भुजा होती है उसको वो बीच में से जोड़ता है शीर्ष जो है। तो इस तरह से हमने इसके बारे में जाना था। आज हम समकोण त्रिभुज के बारे में जानेंगे और जानेंगे कि पाइथागोरस गुण आखिर होता क्या है। लेकिन इसके लिए ज़रूरी जो ज्ञान हमारे पास होना चाहिए, यानी हमें उससे पहले ये ज़रूर समझ में आना चाहिए कि समकोण त्रिभुज कहते किसे हैं और साथ में वर्ग संख्याओं की जानकारी भी हमें होनी चाहिए। तो समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं? जिसमें एक जो कोण है, जिस त्रिभुज में एक कोण 90 डिग्री का हो। जैसा कि हमने पिछली worksheet में जाना था ना कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, यानी जो तीन कोण होंगे चाहे वो कितने भी डिग्री के हों, लेकिन तीनों को मिला के उनका कुल योग 180 डिग्री ही होना चाहिए। इसी प्रकार आज हम जिस त्रिभुज के बारे में जानेंगे उसका नाम है समकोण त्रिभुज। जैसे पिछले worksheet में हमने समबाहु और समद्विबाहु त्रिभुज के बारे में जाना, आज समकोण त्रिभुज के बारे में समझेंगे। तो अगर आप यहाँ पर एक आकृति देख रहे हो, यहाँ आपकी worksheet में एक आकृति बनी हुई है, इसे हम कहते हैं समकोण त्रिभुज, क्योंकि जो इसका एक कोण है, अगर आप ध्यान से देखें तो ये 90 डिग्री का कोण होता है, ये वाला जो मैंने आपको पिछली worksheet में भी बताया था कि ये एल शेप का होता है, तो इसको हम कहते हैं 90 डिग्री का कोण, यानी 180 में से एक कोण तो 90 डिग्री का होगा, बाकी दो कोण अलग-अलग माप के हो सकते हैं, लेकिन कुल योग 180 डिग्री ही होगा। फिर इसके बाद जो आवश्यक पूर्व ज्ञान में लिखा हुआ है वर्ग संख्याओं की जानकारी। आखिर ये वर्ग संख्याएं क्या होती हैं? जैसे आप देखिए दो, दो का वर्ग जो होगा वो क्या होगा? चार होगा। कैसे? वर्ग का मतलब होता है जितनी संख्या लिखी है उतनी ही संख्या से उसको गुणा करना है। जैसे दो का वर्ग यानी दो गुणा दो, चार। चार का वर्ग कितना होगा? चार गुना दो नहीं होगा, चार गुना चार यानी आठ। आठ का वर्ग कितना होगा? चौसठ। आठ अट्ठू चौसठ होते हैं ना। इस तरीके से वर्ग संख्याओं की जानकारी हमें होनी चाहिए और वर्ग इस तरीके से ही होता है। तो चलिए आज की worksheet शुरू करते हैं और देखते हैं इसमें है क्या। बच्चों, घर में एक स्थिति की कल्पना करते हैं जहां आपको दीवार पर लगी एक तस्वीर उतारनी है जो फर्श से 10 मीटर की ऊंचाई पर लगी हुई है। उसके लिए एक 8 मीटर लंबी सीढ़ी का प्रयोग करना है। अब सीढ़ी को दीवार से कितनी दूर रखा जाए, ऐसी परिस्थिति में दीवार व सीढ़ी के बीच की दूरी ज्ञात करने के लिए Pythagoras गुण का प्रयोग करते हैं। अगर आप इसको आज ही समझ जाएंगे, इसी worksheet में समझ जाएंगे कि Pythagoras क्या चीज़ होती है, तो ये आपके नौवीं दसवीं में भी काम आएगा। और कई बच्चे लिखते भी हैं कि सर बहुत मुश्किल होता है मैथ, आपको नहीं पता। लेकिन बेटा अगर हम किसी चीज़ को मुश्किल कहेंगे तो वो मुश्किल नहीं, वो डबल मुश्किल हो जाएगी। लेकिन हम ये समझते हैं कि सामने जो हमारी चीज़ है वो आसान है। अगर हम उसको आसान समझते हैं तो वो हमारे लिए कुछ आसान और हो जाती है। तो देखिए आखिर ये Pythagoras है क्या चीज़। ईसा से छठी शताब्दी पूर्व एक यूनानी दार्शनिक Pythagoras ने समकोण त्रिभुज से संबंधित Pythagoras गुण की जानकारी दी। समकोण त्रिभुज में समकोण के सामने वाली भुजा को कर्ण कहते हैं। तो देखिए एक ईसा से भी, जो ईसा मसीह को हम जो जैसे मानते हैं कि आज 2000 हो गए, जो जीरो ईयर होगा, उससे भी छह शताब्दियां पूर्व यानी सिक्स छह सौ साल पहले, तो वहां तब एक यूनानी दार्शनिक ने Pythagoras जिसका नाम था, उसने ये गुण की जानकारी दी थी। तो अब ये समकोण त्रिभुज में उसने ये भी बताया कि समकोण त्रिभुज में समकोण के सामने की भुजा को कर्ण कहते हैं। तो देखिए ये तो मैंने अभी आपको ये ब्लू कलर से दिखाया, ये तो बन गया समकोण। तो इसके सामने वाली भुजा कौन सी हुई? ये वाली। इसको हम कहेंगे कर्ण। क्या बोलेंगे इसको? याद कर लीजिए इसका नाम, इसका नाम होता है कर्ण। तो इस Pythagoras गुण के अनुसार कर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल अन्य दोनों भुजाओं पर बने वर्ग के क्षेत्रफलों के बराबर होता है। अब बार बार शब्द आ रहा है वर्ग, याद रखिएगा मैंने अभी शुरू में बताया वर्ग किसे कहते हैं। तो कर्ण पर बना वर्ग का क्षेत्रफल यानी जो मैंने अभी लंबी भुजा दिखाई उसको हम मान लेते हैं वो सी है। तो यानी सी का वर्ग का क्षेत्रफल, क्योंकि आपको पता है ना क्षेत्रफल हमेशा स्क्वायर में निकालते हैं, वर्ग में निकालते हैं। तो सी स्क्वायर, यहाँ सी स्क्वायर का मतलब समझते हैं क्या होता है? सी गुणा सी।
बराबर होता है दोनों भुजाओं के जो क्षेत्रफल है, वर्गों के क्षेत्रफल है, उसके बराबर। तो ये फार्मूला अगर आप याद कर लेंगे तो हमेशा फायदे में रहेंगे। सी स्क्वायर, स्क्वायर बोलेंगे इसे, सी स्क्वायर बराबर B square plus A square. तो अब आप देखेंगे कि सी एक कर्ण है और ए और बी अन्य दोनों भुजाएं हैं। इसको बहुत ध्यान से समझिएगा, नहीं समझ में आएगा आपको दोबारा से मैं बता दूंगा अगर आपकी कोई क्वेरी होगी तो। ध्यान दीजिए कि समकोण त्रिभुज की सबसे लंबी भुजा कर्ण होती है, जैसा कि मैंने अभी अभी ऊपर आपको दिखाया। आप इसमें भी देख सकते हैं, यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये समकोण त्रिभुज है, ये वाला, ये बना समकोण और ये बन गया इसका पूरा त्रिभुज। तो आप अगर ध्यान से देखें, ये वाली जो भुजा है ये कहलाएगी कर्ण, और ये त्रिभुज की, समकोण त्रिभुज की सबसे लंबी भुजा होगी। तो सबसे लंबी भुजा कौन सी होगी? कर्ण होगी। तो कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है ये ये वाला इस इस साइड का स्क्वायर और इस भुजा का स्क्वायर। याद रहेगा? इसी उदाहरण को दिमाग में रखिएगा, तभी हम प्रश्नों को हल कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकते। तो आइए अब इसको हम उदाहरण की सहायता से समझते हैं। बहुत ध्यान से समझिएगा, क्योंकि मैं बहुत धीरे-धीरे समझा रहा हूँ। आप बहुत अपनी कॉपी पेंसिल कॉपी किताब लेके बैठेंगे तब आपको समझ में आएगा, क्योंकि मैथ्स हमेशा प्रैक्टिस के साथ होता है। आप अपनी नोटबुक और पेन जरूर निकाल के रखें और मेरे साथ-साथ इसको करने की कोशिश करें। एक त्रिभुज की भुजाएं तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर लंबी हैं। तो बताइए कि क्या यह त्रिभुज एक समकोण होगा, त्रिभुज होगा या नहीं होगा। तो मैंने अभी-अभी जो आपको फार्मूला रटवाया उसको दिमाग में रखिएगा कि सी स्क्वायर बराबर A square plus B square. Square का मतलब बता दिया, यानी जितनी संख्या लिखी है उसको उतनी संख्या से गुणा करना है। तो अब देखिए जरा, अगर इन तीनों में जो सबसे बड़ी भुजा, मैंने अभी आपको बताया कि जो सबसे बड़ी भुजा होगी वो होगी कर्ण। कर्ण कौन सा होता है वो भी आपको बता दिया। तो इसमें अगर हम कर्ण छाटें तो वो हो गया, देखो तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर में जो सबसे बड़ा है वो है पाँच सेंटीमीटर। तो अगर पाँच सेंटीमीटर कर्ण है तो कर्ण का वर्ग क्या होगा? वर्ग का मतलब समझाया, स्क्वायर का मतलब जितनी संख्या लिखी है उसको उतनी से ही गुणा कर दो। तो पाँच गुणा पाँच C M square centimetre square, तो पाँच पंजे आ गया, कर्ण आ गया 25 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्योंकि क्षेत्रफल को हमेशा हम स्क्वायर या वर्ग में ही निकालते हैं। जो यहाँ पर ऊपर छोटा सा दो लिखा है ना, इसको हम वर्ग कहते हैं, याद रहेगा। और जो अन्य दोनों भुजाओं के वर्गों का योग क्या बनेगा?
चार सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर है। तो चार सेंटीमीटर का स्क्वायर वर्ग और तीन सेंटीमीटर का वर्ग। तो चार सेंटीमीटर का वर्ग का मतलब होता है, क्या बताया था, जित वर्ग का मतलब जितना लिखा हुआ है उसको उतने से ही गुणा कर दो। तो चार सेंटीमीटर का वर्ग का मतलब हो गया चार गुणा चार, और तीन सेंटीमीटर का वर्ग हो गया तीन गुणा तीन। अब समझ में आया? तो ये तो हो गया सोलह सेंटीमीटर वर्ग और ये हो गया नौ सेंटीमीटर वर्ग। इन दोनों को आपस में जोड़ा बना पच्चीस सेंटीमीटर वर्ग। अब बताओ, जो हमने ऊपर फार्मूला समझा था कि सी स्क्वायर बराबर, ये बराबर है sorry, A square plus B square. अब हो जाएगा, जो सी स्क्वायर हमारा कितना आया अभी आप देखिएगा 25 सेंटीमीटर वर्ग। तो अगर हम ऊपर वाले फार्मूले से देखेंगे तो देखो सी स्क्वायर क्या आएगा, कर्ण का वर्ग क्या आएगा, 25 सेंटीमीटर स्क्वायर या वर्ग। और दोनों भुजाओं का योग कितना आ रहा है, वो भी आ रहा है 25 सेंटीमीटर वर्ग। तो इसका मतलब जब दोनों साइड बराबर हैं तो ये एक समकुश समकोण त्रिभुज होगा। अब समझ में आ रहा है कि कैसे करना है। अब चलिए इसी पर आधारित हम अपने प्रश्नों के उत्तर करने की कोशिश करें। तो जो पहला प्रश्न है ना, वो है कि प्रारंभ में दी गई स्थिति का हल पाइथागोरस गुण के द्वारा कीजिए। याद रखिएगा ऊपर जो हमने अभी क्वेश्चन देखा था जिसमें एक 10 सेंटीमीटर था और एक भुजा थी 8 सेंटीमीटर, तो हमें कर्ण निकालना था उसमें। तो अब देखते हैं कैसे करेंगे। तो कॉपी पेंसिल निकालिए, कॉपी पेन निकालिए और मेरे साथ करने की कोशिश कीजिए। तो पहले प्रश्न में आप केवल इतना ही लिख दें जो यहाँ पर फॉर्मूला मैंने जैसे लिखा है, सी स्क्वायर बराबर B square plus A square, क्योंकि मुझे लगता है कि पहले प्रश्न में थोड़ी सी कुछ टाइपिंग मिस्टेक है या कुछ मिसप्रिंटिंग है, तो इसको आप अपने आ, सर या मैम से ज़रूर पूछें, क्योंकि मुझे वो क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा, क्योंकि उसमें मुझे ऐसा लग रहा है कि उसमें कुछ मिसप्रिंट है। तो चलिए अब हम दूसरा प्रश्न करने की कोशिश करते हैं। रीना को एक समकोण त्रिभुज बनाना है और आप उसकी मदद कीजिए कि वह कौन सी माप लेकर त्रिभुज बनाए। तो उसके पास दो माप हैं। पहली माप है 6 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर, और दूसरी माप है 6 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर। यानी आपको इन दोनों से करके देखना पड़ेगा कि किसमें समकोण त्रिभुज बनेगा और किस माप से समकोण त्रिभुज नहीं बनेगा।
तो पहले हम पहली वाली माप से बनाने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए उसमें ए हो गया 6 सेंटीमीटर, बी हो गया 8 सेंटीमीटर और सी हो गया 9 सेंटीमीटर। फिर हमें समकोण त्रिभुज बनाने के लिए ये वाला फार्मूला, Pythagoras वाला फार्मूला जरूर याद रखना है। सी स्क्वायर बराबर B square plus A square. तो सी स्क्वायर कितना हुआ? 9 का स्क्वायर बराबर 8 का स्क्वायर जमा 6 का स्क्वायर। तो स्क्वायर का मतलब या वर्ग का मतलब मैंने समझाया, 9 स्क्वायर का मतलब 9 गुणा 9, 8 का स्क्वायर मतलब 8 गुणा 8 और 6 का स्क्वायर मतलब 6 गुना 6। अगर आप इसको यहाँ पर इस तरह से भी लिख सकते हैं, 9 गुणा 9, 8 गुना 8 और 6 गुना 6। ये उत्तर हमारा आया इक्यासी बराबर चौंसठ जमा छत्तीस। जब हमने इसको जमा करके देखा तो एक, एक तरफ तो इक्यासी है और दूसरी तरफ आया नब्बे, तो क्या ये दोनों बराबर हैं? नहीं। तो इसका मतलब इससे हमें समकोण नहीं बन सकता, या मैंने लिख दिया है नहीं। फिर है दूसरी सिचुएशन, ए मान लिया ए बराबर 6 सेंटीमीटर, बी बराबर 8 सेंटीमीटर और सी बराबर 10 सेंटीमीटर। फिर फॉर्मूला वही लगाना है, सी स्क्वायर बराबर B square plus A square. Square का मतलब उसी संख्या से गुणा करना है, तो सी मतलब मान लीजिए 10 का स्क्वायर, ए का मतलब 6 का स्क्वायर और बी का मतलब 8 का स्क्वायर, आगे पीछे रख सकते हैं। तो इससे आया हमारे पास 100, इससे आया हमारे पास चौंसठ और इससे आया 36। तो इधर तो 100 आया, चौंसठ और छत्तीस सौ, यानी 100 बराबर 100। जिससे तो कंडीशन नंबर जो दूसरा है इससे समकोण त्रिभुज बन पाएगा, तो इससे हमारा समकोण त्रिभुज बन पाएगा। अब आपको समझ में आया कि Pythagoras थ्योरम का एक तो फार्मूला याद कर लीजिए और इस तरीके से हमें क्वेश्चन को करना है। अगर आज आप चार में से दो प्रश्न भी सीख जाते हैं तो मेरा worksheet सिखाने का जो एक उद्देश्य है वो सफल हो जाएगा। फिर चलते हैं तीसरे प्रश्न पर। फिर तीसरा प्रश्न है कि एक त्रिभुज है ABC। यहाँ अगर आप देखेंगे कि एक त्रिभुज है ABC, ये वाला, जिसमें कोण C एक समकोण है, यानी कोण C एक समकोण है। यदि AC 5 है, AC हो गया ये वाला, यदि AC 5 सेंटीमीटर है और AB 13 सेंटीमीटर है, ये हो गया AB, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हो गया AB 13 सेंटीमीटर है, तो BC की लंबाई ज्ञात कीजिए, यानी आपको इसकी लंबाई पता लगानी है।
तो अब देखिए कैसे होगा, बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे अभी हमने पीछे वाले क्वेश्चन किए। हमें पता है कि समकोण त्रिभुज में जो फार्मूला लगता है वो लगता है सी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर जमा बी स्क्वायर। अब हम त्रिभुज के हिसाब से लिखेंगे तो सी का मतलब हो गया, इसका मतलब हो गया ये वाला, यहाँ पर ऐसे, इसका मतलब हो गया ए सी का स्क्वायर और बी का मतलब हो गया बी सी का स्क्वायर, जिसको हमें निकालना है। तो अब हमें क्या करना है कि जो हमें निकालना है उसको एक तरफ ले जाएंगे। जब इसको हम इधर लेके जाएंगे तो ये बी सी, या ये ऐसे भी लिख सकते हैं बी सी स्क्वायर बराबर A B square minus A C square, क्योंकि इसकी हम साइड चेंज करेंगे। तो बी सी स्क्वायर हो गया तेरह का स्क्वायर माइनस पाँच का स्क्वायर, तेरह का स्क्वायर का मतलब एक सौ उनहत्तर और पाँच का स्क्वायर का मतलब पच्चीस, यानी तेरह को तेरह से गुना, पाँच को पाँच से गुना, तो उत्तर आया एक सौ चवालीस। अब बी सी का स्क्वायर, तो स्क्वायर हटाने के लिए बी सी जब निकालेंगे तो ये बारह बन जाएगा, बारह सेंटीमीटर, क्योंकि बारह गुणा बारह कितना होता है एक सौ चवालीस। इस तरीके से हम इसका उत्तर निकालेंगे। फिर प्रश्न नंबर चार है, चित्र में पतंग उड़ाने वाले धागे की लंबाई ज्ञात कीजिए, जबकि जमीन से पतंग की ऊंचाई 40 मीटर व जया से पतंग की दूरी 30 मीटर है। तो हम इस तरह से एक आकृति बना के समझ लेते हैं कि देखिए पतंग जो है वो कितनी है, 40 मीटर ऊंची है, और जया से पतंग की दूरी, मान लीजिए यहाँ पर अगर जया जया है तो जया से पतंग की दूरी जो है वो है 30 मीटर। ठीक है, ये हो गया 30 मीटर। अब हमें धागे की लंबाई निकालनी है, हमें इसकी लंबाई निकालनी है, इसकी लंबाई निकालनी है हमें। तो हमें ये हमेशा ये पता होता है कि जो फार्मूला लगेगा वो यही लगेगा, सी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर जमा में बी स्क्वायर। अब इसको हम जब त्रिभुज के हिसाब से लिखेंगे तो वो बन जाएगा ए सी स्क्वायर, सी की जगह ए सी बन जाएगा, ए की जगह ए बी स्क्वायर और बी की जगह बी सी स्क्वायर बन जाएगा। इस तरह से हमें फॉर्मूला बनाना है। ए सी हमें निकालना है, अभी अभी हमने देखा। तो ए बी कितना है तीस, यानी तीस का वर्ग, और ए बी बी सी कितना है वो है चालीस का वर्ग। तो अब इनका हमें वर्ग निकालना है। तीस का वर्ग मतलब तीस गुणा तीस, बन गया 900। 40 गुणा 40 बन गया 1600। तो उत्तर आया 2500। तो ए सी स्क्वायर जब आया वो है 2500, तो हम इसको इसको वर्ग हटाएंगे। अब हम इसका वर्ग हटाएंगे, तो जब हम वर्ग हटाते हैं तो ये इस तरह से भी लिख सकते हैं। तो ए सी आ गया 50 मीटर, ये हमारा उत्तर हुआ। तो इस तरह से ये worksheet करनी है। तो अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत के साथ पढ़ते रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस से बचना है ना, तो मास्क जरूर पहनिए, क्योंकि जब तक कोई दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। धन्यवाद।